अगमी लोग सफा चुनाव को मद्दे नज़र रखते हुए कॉंग्रेस पार्टी लगातार एक्टिव है। पार्टी लगातार एक्टिव है। अगमी लोग सफा चुनाव को ध्यान में रखते हुए। वहीं भारत जोडो न्याय यात्रा को लेकर भी एहम चर्चा हुई इस बैठक में। कॉंग्रेस के राष्ट्र एद्देक्ष मलिका अर्जुन खड़के ने तमाम निर्देश दिये हैं काम करने के। ऐसे में देखा गया है कि अब इस बैठक के बाद टॉंक से विधायक सचिन पाइलेट ने सोशल मीडिया पर अपनी बात रखी है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा है भारत जोडो न्यायय यत्रा के लिए कि देश को एकता के सूत्र में बाँदने के लिए। बिश्वासियों की आर्थिक, सामाजिक, एवं राजनितिक न्याय के लिए भारत जोडो न्याय यात्रा मडिपुर से 14 जनवरी 2024 से हाथ से मिला कर हाथ जन जन चलेगा भारत जोडो न्याय यात्रा के साथ बता दें कि कॉंग्रेस के राष्ट्य अध्यक्ष मलिका अर्जुन खड़के, इमफाल में दिखाएंगे हरी जनडी, 6700 किलो मीटर लंबी ये यात्रा होगी जो 14 राज्यों से होकर गुजरेगी ऐसे मैं राहुल गांदी पद यात्रा भी करेंगे लेकिन बस से यात्रा करते हुए भी नसराएंगे अब देखना होगा कि आखिरकार सचिन पा इंका गांदी ने उन्हें आगे किया, वह भारत जोड़ यात्रा का मैनेजमेंट भी संभालते हुए नसराएंगे और राहुल गांदी के साथ कई राज्यों में कदमताल मिलाते हुए भी देखे गए, हिमाचल में परिवेक्षक की तौर पर भी नियुक्ति किये गए थे, अब यहाँ पर यही देखना होगा कि भारत जोड़ो निया यात्रा में पाइलेट की एहम भूमिका क्या होगी और राजस्तान से भी यात्रा होकर निकलेगी, फिलाले इस सखास रिपोर्ट में इतना ही, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें, नेक्स्ट ना आएंगे देखते रहें, इस दो फिलाले इस सवेटान से लिए यात्रा में परीज का कि भारत जोड़ो निया अपडेट्स के लिए इस सब्सक्राइब कर दोड़ों आएंगे, पर दोड़ों ऑ्रों परीज के एह वारें यात्रा आएंगे, चैन्गे, परीज एहान से अट